Disciples, welcome to my YouTube channel Disciple Nurture Point. आज की क्लास में हम लोग, हमने दो क्वेश्चंस लिए हैं और वो दो क्वेश्चंस में से एक Addition का है और एक Subtraction का है। और जो Addition का और Subtraction जो क्वेश्चंस हैं वो मिक्स फ्रैक्शन में दिए हुए हैं। तो अब जब मिक्स फ्रैक्शन में क्वेश्चंस दिए हों तो उनको Add और subtract कैसे करते हैं, तो चलिए हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है उसको सॉल्व करते हैं, then दूसरा वाला करेंगे। तो अब सबसे पहले तो जो मिक्स फ्रैक्शन होता है उसको हमें इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करना होता है। तो सबसे पहले हम इम्प्रॉपर में इसको कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने का मैंने तो आपको तरीका बताया है, पूरी एक वीडियो मैंने बनाई है कि मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो उसके लिए आप वहाँ से भी उस वीडियो को देख सकते हैं जिसमें आप, जिससे आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि इम्प्रॉपर फ्रैक्शन को, सॉरी मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। वैसे मैं इस वीडियो में भी आपको बता देता हूँ। चलिए क्या करते हैं, सबसे पहले तो डिनोमिनेटर जो होता है इस मिक्स फ्रैक्शन में, उस डिनोमिनेटर से ये जो होल पार्ट होता है उससे मल्टीप्लाई कर देते हैं। मल्टीप्लाई करने पे जो भी आंसर आता है इस फ्रैक्शन के न्यूमरेटर से उसमें Add कर देते हैं। चलिए, आप हो सकता है आपको समझ, समझ में ना आया हो, हम करते हैं इसको। तो सेवन है हमारे पास, सेवन को पहले टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन टू ज़ार फोर्टीन, ठीक, हम इसको करके दिखा देते हैं। सेवन टू ज़ार फोर्टीन आया, फिर फ-, इस जो भी, जो भी नंबर आता है इसमें हम Add करते हैं ये न्यूमरेटर को, तो Add करके अभी लिख देते हैं, Add नहीं किया है, और नीचे जो डिनोमिनेटर में है वही रहेगा। फिर ठीक है, प्लस साथ में इसको भी कर लेते हैं। तो फोर्टीन फाइव ज़ार होता है सेवेंटी और प्लस में आ जाएगा थ्री अपॉन में फोर्टीन। तो इनको हम Add करेंगे जब, तो Add करने पे हमें ये मिलेगा सेवनटीन अपॉन सेवन और ये मिलेगा हमें सेवेंटी थ्री अपॉन फोर्टीन। ठीक, अब, अब ये देखिए, तो ये अनलाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो गया है। अब ये जब अनलाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट हुआ है तो इसको फिर से वही करना पड़ेगा इसमें, मतलब इसमें डिनोमिनेटर का एलसीएम लेना होगा। तो चलिए एलसीएम ले लेते हैं यहाँ पर। तो एलसीएम आ जाएगा, सेवन से करेंगे seven one is seven, seven two ज़ार फोर्टीन, फिर टू से करेंगे तो ये टू वन इज़ टू, तो सेवन मल्टीप्लाइड बाय टू मतलब फोर्टीन, हमारा एलसीएम आ जाएगा फोर्टीन। तो जब फोर्टीन एलसीएम आया, अब इसको इससे डिवाइड करेंगे तो हमें मिलेगा टू, तो सेवनटीन को मल्टीप्लाई करेंगे टू से, प्लस बीच में है, अब सेवनटीन को सेवेंटी थ्री को सॉरी, आप फोर्टीन को फोर्टीन से डिवाइड करेंगे तो वन मिलेगा, तो सेवेंटी थ्री को हम वन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो अब देखिए इसको मल्टीप्लाई करेंगे जब हम, तो देखिए कितना मिलेगा, सेवनटीन टू ज़ा थर्टी फोर प्लस सेवेंटी थ्री और डिनोमिनेटर में है हमारे पास फोर्टीन। तो अब इसको जब हम Add करेंगे तो देखिए Addition पे हमें या, क्या आंसर मिलेगा, हम यहाँ पर लिख देते हैं। Addition करेंगे तो देखिए फोर और थ्री होता है सेवन, और सेवन प्लस थ्री हो जाएगा टेन। एल्स हमें कैरी मिला, कैरी तो मिला नहीं था, तो इसलिए seven three ten, one hundred seven upon क्या हो जाएगा फोर्टीन। ये इसका फाइनल आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए नेक्स्ट सेकंड पार्ट करते हैं। सेकंड पार्ट है हमारे पास Three and one eighth minus two and one fourth, ठीक, इसको ऐसे पढ़ा जाता है। अब अगर आपको पढ़ना नहीं आता है तो आप समझ लीजिए, इस ये होल पार्ट होता है और ये फ्रैक्शन पार्ट होता है। तो इसको पढ़ने के लिए हम क्या करते हैं, ये होल पार्ट अलग पढ़ा जाता है, बीच में एंड लगाते हैं, और ये इसको फ्रैक्शन को कैसे पढ़ना है ये तो आपको आता ही होगा, ठीक। अगर आपको नहीं आता है तो आप मेरी फ्रैक्शन वाली जो फर्स्ट वीडियो है इंट्रोडक्शन, उसको वो वीडियो आप देख सकते हैं, जिसमें जिससे कि आपको समझ में आ जाएगा कि इस Fractions को कैसे पढ़ते हैं और ये Fractions कहाँ से आते हैं, ठीक। चलिए, तो ये इसको हम पढ़ेंगे थ्री एंड वन एट्थ और ये इसको पढ़ेंगे टू एंड वन फोर्थ। तो सबसे पहले तो इसको इम्प्रॉपर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करने के लिए जैसे यहाँ किया था, हम मल्टीप्लाई करेंगे तो एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर। अब हम इसको डायरेक्ट करते हैं, हमने यहाँ पर ये, ये वाला स्टेप यहाँ पर गायब कर रहे हैं। तो एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर और वन फाइव, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव अपॉन एट हो जाएगा, माइनस इस ये हो जाएगा फोर टू ज़ार एट, एट और वन नाइन, तो नाइन अपॉन फोर हो जाएगा, ठीक। अब फिर से ये हमारे पास अनलाइक फ्रैक्शन हो गया, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इनके डिनोमिनेटर्स का एलसीएम लेंगे। तो जब हम इसका एलसीएम लेंगे तो हमें मिलेगा एट, आप करके देखिएगा एट ही मिलेगा एलसीएम, ठीक। फिर अब इसको इससे डिवाइड करेंगे वन मिलेगा, तो ट्वेंटी फाइव को हम वन से मल्टीप्लाई माइनस इसको करेंगे तो टू मिलेगा, तो नाइन को टू से मल्टीप्लाई करेंगे। I hope ये आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये हो जाएगा twenty five into one twenty five minus nine two ज़ार एटीन अपॉन एट। तो अब इसका जो फाइनल आंसर आ जाएगा वो इसको माइनस करके जो आएगा वही इसका आंसर हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव माइनस एटीन आपके पास मिलेगा सेवन और डिनोमिनेटर में है एट, तो इसका आंसर आ गया सेवन अपॉन एट। तो I hope आपको ये क्वेश्चंस समझ में आ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep learning and keep growing.